इस्राइली सिना राफा के और भीतर घुसने की कोशिश कर रही है लेकिन हमास की सैने शाखा अल कासिम ब्रिगेट्स के लड़ा के इस्राइली सिना पर कहर बनकर तूट पड़े हैं जियां राफा जंग इतनी भीशड होगी ये आईडियफ ने भी सोचा नहीं था राफा को लेकर आप तो इस्राइली सैनिको के माता पिता भी उसे एक मौत का जाल मान रहे हैं और इस्राइली रक्षा मंतरी और सेना प्रमुक से राफा हमले को तुरंत रोकने की मांग कर रहे हैं दरसल गाजा का राफा शहर मिसर से लगा हुआ है और यहां पर दस लाग से ज्यादा लोगों ने शरण ले रखी है ऐसे में नागरी का अबादी के बीच हमास ने बहुत मजबूत नेटवर्क बना रखा है इसके अलावा राफा की जमीन के नीचे सैक्रो सुरंगे भी हैं जो आईडियफ के लिए सबसे बड़ी चुनावती है लेकिन इस सब के बीच अलकसिम ब्रिगेट्स ने एक बार फिर से थाबित कर दिया है कि राफा से उसे उखाड फेकना आईडियफ के लिए सपना ही रहेगा दरसल राफा में इसराईली टैंकों पर अलकसिम के लड फट पड़ता है जिसमें जोरदार धमाका होता है इसके बाद अलकसिम का लड़ाका तुरंत खुद को चिपाते हुए खंढर पड़ी इमारत के बीच भाग जाता है आपको बता दे कि ये पूरी घटना जबालिया कैम की है हाला कि इस पूरे हमले में इसराईल की 35 वी पैर सैनिक मारे गए हैं और अन्य आठ सैनिक घायल भी हुए है इसरैली सिना के प्रवक्ता ने इस बात को सुईकार किया है आईडिया के मताबिक मारे गए सैनिकों में एक अधिकारी भी है जो जबालिया की एक बिल्डिंग में मारा गया है जिसे बूबी ट्रैप से हमास के लड़ा का हर याले के बीच छिपकर पहले तो मिसाइल को एक लाउंचर में भरता है और उसके बाद फिर उसे एसकेलोन की तरफ फायर कर देता है इसमले के बाद जबालिया कैम में अलकुट्स बिगेट्स की इसराइली सैनिकों से बहुत ही भीशर भिरंत हुई हमास दोरा जारी किये गए वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे हमास के लड़ा के सीधे मिरकावा टाइंग के सामने आकर उसके उपर रॉकेट डाग रहे हैं इस दोरान उनकी आईडियो के सैनिकों के साथ गोली बारी भी होती है और जब ये हमला हो रहा था उसी वक्त जबालिया कैम में अलकुच के लड़ाकों ने इस्रैली सेना पर एक स्नाइपर ऑपरेशन भी किया अलकुच के वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे सामने एक इमारत में आईडियो का जवान अपनी पोजिशन लिए होता है और उस पर अलकुच का एक लड़ाका स्नाइपर राइफल से फायर कर देता है महीं दूसरी तरफ अलकासिम ब्रिगेट्स के लड़ाके भी इसी दोरान आईडियो के खिलाफ मोचा संभाल लेते हैं यहाँ पर अलकासिम के लड़ाके इसराइली सैनिकों और उनके वहनों पर मोटा गोले तक दाग देते हैं जिससे आईडियो के सैन ने वहन तबाह हो जाते हैं अलकासिम के इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे हमास के लडाके दूर खड़े इसराइली टेंको और सैनिको को एक जटके में रॉकेट से उडा देते हैं इसी वीडियो में घनी हरियाली के बीच हमास का एक और लड़ा का रॉकेट लॉंचर के साथ दिखता है जो देखते ही देखते आईडियाफ के ऊपर रॉकेटों की जड़ी लगा देता है झाल